हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ साढ़े ग्यारह हज़ार के बजट में मिलने वाले दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स। एक मोबाइल है ओप्पो की तरफ से, ओप्पो का A31, ये भी हाल ही में लॉन्च हुआ है। दूसरी तरफ है एम आई का ए थ्री। दोस्तों ये दोनों मोबाइल्स आपको साढ़े ग्यारह हज़ार के आसपास मिल जाएंगे। तो इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको कौन सा खरीदना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं, अगर आप इतने पैसा खर्च करते हैं ए थ्री पे तो इसके साथ क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, सबसे पहले रखा हुआ मिलता है ये मिनी बॉक्स, जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक दिया गया है ये कवर जिसकी क्वालिटी नॉर्मल है। इसके बाद मिलता है मोबाइल, ये मेरे पास है वाइट कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत अच्छी हैं और ए थ्री के अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिलता है। ये एक टाइप सी केबल है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ब्लैक कलर के अंदर कुछ इस तरीके के लुक में छोटा सा चार्जर, जिसके अंदर आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही। तो ये सिंपल सा दस वाट का चार्जर है। फास्ट चार्जर तो आपको इसके साथ नहीं दिया गया, ये इसमें कमी है। साढ़े ग्यारह हज़ार में आजकल आपको फास्ट चार्जर देखने को मिल जाता है, तो मुझे ये इसमें कमी लगी, फास्ट चार्जर होना चाहिए था। तो ये सारा सामान आपको मिलता है एम आई के ए थ्री के साथ साढ़े ग्यारह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो नॉर्मल ही सामान है। बाकी ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है, तो आपको फास्ट चार्जर अलग से ख़रीदना पड़ेगा। चलिए देखते हैं अगर आप इतने ही पैसे ओप्पो पे खर्च करते हैं तो इसके साथ क्या-क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं, इसमें भी सबसे पहले रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, कार्ड में लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल। इसके बाद मिलता है ये कवर जिसकी क्वालिटी नॉर्मल है, जैसा आपको ए थ्री के साथ मिलती है। इसके बाद मिलता है मोबाइल, ये मोबाइल भी है मेरे पास वाइट कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स में रखी हुई मिलती है ये डेटा केबल। डेटा केबल की लेंथ और क्वालिटी अच्छी है, लेकिन इसके अंदर कमी ये है आपको टाइप सी केबल नहीं मिलती, जो आपको ए थ्री के साथ मिल जाती है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर के अंदर सिंपल सा चार्जर। इसके अंदर भी आपको आउटपुट मिलता है फाइव वोल्ट टू एम्पियर का ही, तो इसके साथ भी आपको दस वाट का चार्जर दिया गया है। ये दोनों में कमी है, फास्ट चार्जर नहीं मिलता, लेकिन ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट नहीं करता, तो आप मार्केट से भी खरीद के एक फास्ट चार्जर इस मोबाइल के साथ इस्तेमाल नहीं कर सकते। तो देखा जाए तो दो चीज़ों का फ़र्क है, कीमत तो दोनों की सेम है, लेकिन ए थ्री में आपको एक तो टाइप सी केबल का सपोर्ट, दूसरा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है, जो ओप्पो में नहीं मिलता। बाकी फास्ट चार्जर को लेकर तो दोनों में कमी है, फिर भी रेट के हिसाब से देखा जाए तो ए थ्री के साथ आपको ज़्यादा अच्छा सामान मिलता है। चलिए बात कर लेते हैं डिज़ाइन के बारे में। तो दोस्तों डिज़ाइन तो आपको दोनों में बहुत अच्छा मिलता है। आप देख सकते हैं वाइट कलर में ओप्पो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, लेकिन इसमें प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन है। दूसरी तरफ आपको ए थ्री में ग्लास लुक मिलता है, गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन भी दी गई है। तो स्क्रैचेस की प्रॉब्लम आपको वैसे तो दोनों मोबाइल्स में देखने को नहीं मिलती, लेकिन लुक वाइज ज़्यादा अच्छा लग रहा है डिज़ाइन ए थ्री का। इसमें आपको रेनबो कलर्स के इफेक्ट भी दिए गए हैं जो बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। तो डिज़ाइन में तो ज़्यादा प्रीमियम ए थ्री ही लगता है ओप्पो के A31 से। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो ओप्पो में पीछे तीन कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है बारह मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है आठ मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस इसमें आपको रेट के हिसाब से नॉर्मल मिल जाती है। इसमें आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर बैक पैनल पे दिया गया है, जिसकी स्पीड अच्छी है। ए थ्री में भी आपको पीछे की तरफ तीन कैमरे मिलते हैं, लेकिन इसमें पहला कैमरा है अड़तालीस मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, तीसरा दो मेगापिक्सल का। इसका फ्रंट कैमरा है बत्तीस मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे के अंदर आपको एम आई का ए थ्री बहुत ज़्यादा अच्छा मिलता है ओप्पो से। कैमरे में ए थ्री ही ज़्यादा बढ़िया है। बाकी ए थ्री में आपको डिस्प्ले के अंदर ही फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया गया है, बैक पैनल पे नहीं मिलता। उसकी स्पीड नॉर्मल है, ना इतनी ज़्यादा तेज़ ना इतनी ज़्यादा स्लो। आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके बताइएगा। मुझे ए थ्री ही ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो ए थ्री में आपको तकरीबन छः इंच की डिस्प्ले मिलती है और A31 में आपको ओप्पो की डिस्प्ले मिलती है साढ़े छः इंच की। तो डिस्प्ले साइज़ में तो ओप्पो ज़्यादा बढ़िया है। बाकी दोनों मोबाइल्स में जो आपको डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है, ए थ्री के अंदर आपको मिलती है एमोलेड डिस्प्ले और ओप्पो में मिलती है I P S display, लेकिन दोनों में आपको एच डी प्लस डिस्प्ले ही दी गई है, full H D plus display नहीं मिलती। फिर भी दोस्तों कलर्स के अंदर कितना फ़र्क है मैं आपको दिखा देता हूँ। उससे पहले बात करें यूज़र इंटरफेस के बारे में तो A31 में आपको यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं और एम आई के ए थ्री में भी आपको इसी तरीके से यूज़र इंटरफेस दिया गया है। इसमें भी आपको ऐप ड्रॉ मिल जाता है, लेकिन फ़र्क ये है ए थ्री में आपको स्टॉक एंड्रॉयड मिलता है। तो इसके अंदर आपको लेटेस्ट एंड्रॉयड अपडेट्स ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे ओप्पो के A31 से। दोनों मोबाइल्स की डिस्प्ले की बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। दोनों में तो सबसे पहले आपको एक नॉच वाली डिस्प्ले मिलती है जो लगभग एक जैसी ही लगती है। तो डिस्प्ले का जो डिज़ाइन है वो दोनों का सेम है, लेकिन डिस्प्ले की जो क्वालिटी है, जो कलर्स हैं आप देख सकते हैं ए थ्री की डिस्प्ले के कलर्स आपको ज़्यादा अच्छे मिलते हैं ओप्पो से। तो डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर तो आपको ए थ्री ही ज़्यादा अच्छा मिलता है और डिस्प्ले के साइज़ के अंदर ओप्पो। इसके अलावा इन दोनों मोबाइल्स को आप लेफ्ट साइड से देखेंगे तो दोनों में मिलती है सिम की ट्रे। ए थ्री के अंदर ये कमी है सबसे बड़ी, इसके अंदर आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ नहीं लगा सकते, लेकिन ओप्पो में ऐसा नहीं है। इसमें आप दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। वॉल्यूम के बटन्स भी आपको ओप्पो में लेफ्ट साइड पर ही मिलते हैं और साइडों से डिज़ाइन है सिल्वर कलर में ए थ्री का, जो काफ़ी अच्छा लगता है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक दिया गया है। हेडफोन जैक आपको ए थ्री में ऊपर की तरफ मिलता है, ओप्पो में नीचे की तरफ। राइट साइड से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में मिलते हैं पावर के बटन्स, वॉल्यूम के बटन्स आपको ए थ्री में राइट साइड पर ही दिए गए हैं। ऊपर की तरफ आपको ए थ्री में I R blaster भी मिल जाता है, जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है। तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं, ये इसमें ज़्यादा अच्छी खूबी है। इसके अलावा दोस्तों दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको मिलती है चार जी बी की रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं। और चौंसठ जी बी में से आपको ओप्पो के A31 में मिलती है छियालीस जी बी के आसपास और ए थ्री के अंदर मिलती है उनचास जी बी के आसपास। तो दो तीन जी बी का फ़र्क है, ए थ्री में ज़्यादा है ओप्पो से। इस चीज़ में आपको ए थ्री ही ज़्यादा अच्छा मिलता है।
बाकी दोस्तों दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एंड्रॉइड का नाइन पाई वर्जन मिल जाता है, इस चीज़ में दोनों एक जैसे हैं, लेकिन एंड्रॉइड टेन का अपडेट ए थ्री के लिए आ चुका है। तो अगर आप ये मोबाइल खरीदते हैं तो इसके अंदर आपको लेटेस्ट एंड्रॉइड का अपडेट मिल जाएगा। तो इस चीज़ में भी आपको ए थ्री ज़्यादा अच्छा मिल जाता है ओप्पो से। इसके अलावा दोस्तों बात करें बैटरी के बारे में तो ए थ्री में आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार तीस एम एच की और Oppo A31 में आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार दो सौ तीस एम एच की। दोनों मोबाइल्स के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी के अंदर ये दोनों मोबाइल्स काफ़ी अच्छे हैं। लेकिन दोस्तों बात करें प्रोसेसर के बारे में तो ओप्पो में दिया गया है मीडियाटेक का पी थर्टी फाइव प्रोसेसर और ए थ्री के अंदर आपको मिलता है स्नैपड्रैगन सिक्स सिक्सटी फाइव प्रोसेसर। अगर आप एक नॉर्मल यूज़र हैं, आपका इतना ज़्यादा हैवी यूज़ नहीं है, तो आपको ओप्पो के अंदर बिल्कुल भी प्रॉब्लम नहीं आने वाली। लेकिन अगर आपका थोड़ा हैवी यूज़ है तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस देखने को मिलती है ए थ्री के अंदर ही। प्रोसेसर के अंदर भी ए थ्री ज़्यादा बढ़िया है A31 से। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ और कमियाँ आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं फिर भी सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा खरीदना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए सबसे पहले तो मैटर ये करता है कि आपको भरोसा किस कंपनी पे है, एम आई पे या फिर ओप्पो पे। इसके बाद आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है। तो देखिए अगर आपके लिए डिस्प्ले की क्वालिटी मैटर करती है, आपको कलर्स अच्छे चाहिए तो आप ए थ्री खरीदिएगा। लेकिन अगर आपके लिए डिस्प्ले का साइज़ मैटर करता है तो आप ओप्पो लीजिएगा, डिस्प्ले साइज़ इसका ज़्यादा अच्छा है। इसके अलावा अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा तो भी आप ए थ्री ही खरीदिएगा, यही मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। और अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, आपको प्रोसेसर अच्छा चाहिए तो वो भी आपको ए थ्री में ही ज़्यादा अच्छा मिलता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, वैसे तो ये आपकी पसंद की बात है कि आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लग रहा है। बाकी मुझे ए थ्री का डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा, रेनबो शेड्स इसके बहुत अच्छे लग रहे हैं और वाइट कलर भी इसका काफ़ी बढ़िया लगता है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी में दोनों नॉर्मल हैं, आप दोनों में से कोई सा भी खरीद सकते हैं। ए थ्री में आपको दो चीज़ें ज़्यादा अच्छी मिल जाती हैं, एक तो टाइप सी केबल का सपोर्ट, दूसरा फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट। तो ये दो खूबी आपको ज़्यादा मिल जाती हैं ए थ्री में। तो बैटरी के अंदर और दोनों मोबाइल्स की रैम और स्टोरेज में तो दोनों एक जैसे हैं, लेकिन इन दो चीज़ों के अलावा ओप्पो में एक खूबी है इसकी डिस्प्ले का साइज़ और ए थ्री में चार खूबियाँ हैं, अच्छा डिज़ाइन, अच्छा कैमरा, अच्छा प्रोसेसर और फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट टाइप सी केबल के साथ। रेट के हिसाब से देखा जाए तो दोस्तों इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया Features ए थ्री में ही मिलते हैं। मुझे इन दोनों मोबाइल्स में एम आई का ए थ्री ज़्यादा अच्छा लगा। आप मुझे बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया। ये चीज़ आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए। वीडियो के नीचे जो ये लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके साथ जो ये बेल आइकन है उसे भी दबा दिएगा ताकि नई कंपैरिजन की वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।